नमस्कार दोस्तों, कल रणबीर कपूर का एक बयान पढ़ा। रणबीर अपने पिता ऋषि कपूर को याद करके इमोशनल हो गया। उसने कहा कि काश पापा जिंदा होते तो मेरी फिल्म शमशेरा का ट्रेलर देखते तो वो बहुत खुश होते, वो मेरे सच्चे क्रिटिक थे। रणबीर कपूर अब आपको हर रोज़ जो है मीडिया में कहीं ना कहीं देखने को मिलेगा, कहीं ना कहीं सुनने को मिलेगा, क्योंकि लौंडे की अब जो है दो फिल्में बैक टू बैक आ रही हैं, वो भी एक साथ और बड़े बजट की फिल्में, और दोनों ही फिल्मों का जो ट्रेलर है वो आ चुका है, लोगों की तारीफ भी मिल रही है और अब अपना पीआर भी इसका जो है एक्टिव हो चुका है। दोनों फिल्मों में लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर है, एकदम साउथ और हॉलीवुड स्टाइल में। खैर, फिल्म कैसी होगी ये तो वक्त बताएगा, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आया कि जब इसकी फिल्म इतनी अच्छी बनी है या इसे अपनी फिल्मों पर भरोसा है तो ये मीडिया में आके सिंपैथी कार्ड क्यों खेल रहा है। पूरी इंडस्ट्री ही नहीं बल्कि पूरा भारत जानता है कि इसकी और इसके फादर ऋषि कपूर की आपस में कभी बनी ही नहीं। साल 2013 में इसकी एक फिल्म आई थी जिसका नाम था बेशरम। उसमें ये दोनों बाप बेटे थे और इनकी माताश्री नीतू सिंह भी साथ में थी। फिल्म के डायरेक्टर अभिनव कश्यप ने जब उस फिल्म की स्टोरी इन दोनों बाप बेटों को सुनाई तो बाप ने यानी ऋषि कपूर ने काम करने को उस फिल्म में मना कर दिया। ऋषि कपूर ने साफ-साफ बोला था कि वो अपने बेटे रणबीर कपूर के साथ में स्क्रीन शेयर नहीं करेंगे, लेकिन बाद में काफ़ी मनाने के बाद, काफ़ी रिक्वेस्ट करने के बाद वो जो है ऋषि कपूर इस शर्त पर एग्री हुए कि उनकी जो वाइफ का रोल था वो नीतू सिंह करेगी। तभी ऋषि कपूर ने जो है फिल्म के लिए हाँ भरी थी। दरअसल नीतू सिंह पहले फिल्म में नहीं थी, लेकिन बाद में उन्हें कास्ट कर लिया गया, क्योंकि ऋषि और रणबीर कपूर के रिलेशन कभी भी अच्छे नहीं रहे और इन दोनों में सेट पर एक साथ होने के टाइम पे झगड़ा होने की बहुत ज़्यादा संभावना थी और इसलिए नीतू सिंह को साथ में रखा गया कि अगर झगड़ा होगा तो कोई भी बात होगी तो वो संभाल लेगी। जिस समय ऋषि कपूर की डेथ हुई उस समय भी रणबीर कपूर चार पाँच दिन बाद ही जो है अपनी माँ नीतू सिंह को छोड़कर अकेला आलिया भट्ट के साथ में जो है दूसरे घर में हाइड एंड सीक खेलने चला गया और नीतू सिंह जो है उस समय अकेली रह गई थी। जब नीतू सिंह को कंपनी देने दिल्ली से रिद्धिमा कपूर उसके पास रहने आई, तब ये जो है चर्चा का विषय बना कि रणबीर कपूर जो है अपनी माँ को अकेला छोड़कर आलिया भट्ट के साथ में दूसरे घर में रहने चला गया है। मतलब बाप के मरने के बाद में बेटा जो है दस दिन अपने घर में अपनी माँ के साथ में नहीं रह सका और वो जो है अपनी गर्लफ्रेंड के साथ में दूसरे घर में रहने चला गया मजे लेने के लिए। तो आप खुद सोचो कि एक बेटे को जो है अपने बाप की मौत का कितना दुख होगा या कितना वो उसको मिस करता होगा। जब ऋषि कपूर की डेथ हुई तब इसे जो है दुख नहीं हुआ और अब इमोशनल कार्ड खेल रहा है ताकि लोगों के सामने ये बेचारा बन जाए और लोग इसकी फिल्म देखने पहुंच जाए।
अबे जो फिल्म अच्छी है तो इतने नाटक किस बात के लिए? क्या कभी साउथ के किसी एक्टर को देखा है इस तरह से ढोंग करते हुए? असल में जो साउथ के एक्टर्स हैं वो अपनी फिल्मों का साउथ के अंदर बहुत ज़्यादा प्रमोशन नहीं करते हैं, इतना दिन रात प्रमोशन नहीं करते हैं। ऐसे ड्रामे तो बहुत दूर की चीज़ है, लेकिन इन लोगों को मरे हुए माँ बाप, पति पत्नी भी तब याद आते हैं जब इनकी कोई फिल्म रिलीज होने वाली होती है। इससे पहले इन्हें जो है कभी भी अपने माँ बाप, पति पत्नी याद आते ही नहीं है। इससे पहले अभी कुछ दिन पहले की बात बताता हूँ, जुग जुग जियो के प्रमोशन के दौरान नीतू सिंह को भी जो है अपने पति ऋषि कपूर की बहुत याद आई और वैसे दो साल में एक बार भी उसने कभी जिक्र नहीं किया। एक आध बार जिक्र किया होगा अलग बात है, लेकिन इस तरह डिटेल में कभी जिक्र नहीं किया। ढोंग करवा लो इन लोगों से। अरे जब तुम्हारी फिल्में अच्छी है, तुम लोग अच्छी एक्टिंग कर लेते हो तो सब्र रखो, लेकिन नहीं, पिछवाड़े में आग लगी हुई है कि फिल्म चलेगी नहीं चलेगी, लोगों का रिएक्शन कैसे होगा, अटेंशन गेन करनी है चाहे किसी भी तरह से करे। ना खुद पर भरोसा बचा है, ना अपनी फिल्म पर भरोसा बचा है, ना अपनी एक्टिंग पर भरोसा बचा है, और अपने फैंस पर तो भरोसा इनको रत्ती भर नहीं रहा है। ड्रामे करके लोगों की अटेंशन गेन करना चाहते हैं और ड्रामे करके ही फिल्म को सुपरहिट करवाने का प्लान कर रहे हैं।